सभी स्टूडेंट्स को नमस्कार बेटा। ये बहुत छोटा सा वीडियो है जिसमें मैं आप लोगों के साथ साझा करने वाला हूँ। यूनिवर्सिटी ऑफ कोटा जो है, यूनिवर्सिटी ऑफ कोटा, इसमें पासिंग मार्क्स क्या हैं, कितने अंक लाने पर आप लोग पास होते हो। और इम्पोर्टेंट इसलिए है कि सेमेस्टर में पासिंग का पैटर्न बदल गया है, तो जितने भी सेमेस्टर होंगे आप लोगों के उसमें ये चीज़ें बिल्कुल बदल चुकी हैं, तो उसी हिसाब से आप लोगों को अब तैयारी करनी चाहिए। जो भी स्टूडेंट्स देख रहे हैं, मैं दोनों तरीके के बच्चों को बताऊंगा। एक तो नॉर्मल जो बीए के बच्चे हैं, जो सेकंड ईयर थर्ड ईयर के हैं उनके लिए भी, और जो सेमेस्टर के बच्चे हैं उनके लिए भी। तो सेमेस्टर वाले के लिए भी है और बिना सेमेस्टर वालों के लिए भी है। पहले तो मैं बता दूं इन बच्चों के लिए जो नॉन सेमेस्टर वाले हैं। देखिए, पहले जैसे 100 नंबर का पेपर होता था तो अपन को पास होने के लिए चाहिए थे 36 नंबर। यदि 50 नंबर का प्रैक्टिकल होता था तो पास होने के लिए चाहिए थे 18 नंबर, ये नियम था। यदि 75 नंबर का पेपर था तो पास होने के लिए चाहिए थे अपन को, देखिए 75 में से 27 नंबर चाहिए होते थे। तो ये पहले के नियम थे और अभी भी यही है। सेकेंड ईयर थर्ड ईयर में अभी भी यही पैटर्न है, लेकिन सेमेस्टर में स्थितियां बदल चुकी हैं। आपको अलग-अलग पास होना है। अलग-अलग कैसे पास होना है? देखिए, आपको यदि आपका पेपर 100 नंबर का है तो कम से कम आपको 40 नंबर लाना ज़रूरी है। सेमेस्टर परसेंट की बात कर रहा हूँ, और हर पेपर में लाना ज़रूरी है। यानी जैसे माना कि एमए में 4 पेपर हैं तो चारों में 40 से ऊपर नंबर लाना ज़रूरी है। यदि 40 नंबर नहीं आए तो उस पेपर में लगेगी आपके बैक। और बैक का मतलब होता है कि वो फर्स्ट सेमेस्टर में यदि बैक लगी है तो थर्ड के साथ होगा, और सेकंड में बैक लगी है तो फोर्थ के साथ होगा। अच्छा, एक तो ये फर्स्ट ईयर में भी यही सीन रहेगा, BA BSc BCom part first में 100 नंबर के पेपर में आपको 40% नंबर यानी 40 नंबर लाना ज़रूरी है। और फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर को मिला करके कम से कम 50% लाना ज़रूरी है, टोटल जितने नंबर होंगे। यानी इसके साथ ही आप लोगों के जो और भी पेपर होंगे। अब मैं मिड टर्म की बात करूं, देखिए जैसे माना कि मिड टर्म आपके 50 नंबर का है तो इसमें से आपको 40% लाना ज़रूरी है, यानी 20 नंबर। लेकिन प्रैक्टिकल में चेंज हो गया है। पहले प्रैक्टिकल में जो है सिर्फ 36% चाहिए होते थे, अब आपको प्रैक्टिकल में 50% अंक लाना ज़रूरी है। 50% मतलब यदि 50 नंबर का पेपर है प्रैक्टिकल का तो 25 नंबर लाना ज़रूरी है, अदरवाइज फेल माने जाओगे। ये बहुत महत्वपूर्ण और बड़ा परिवर्तन है। मैं चाहूँगा कि आप लोग इसको बहुत गंभीरता से लें।
बिकॉज़ इसके बिना जो है आप लोगों के ऊपर ये संकट आ जाएगा और फेल होने की जो संभावनाएँ हैं वो ज़्यादा रहेंगी, ज़्यादा बढ़ जाएंगी। तो आप लोग इसको बहुत सीरियसली लें और उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो के माध्यम से आपको ये बहुत क्लियर कट नज़र भी आएगा और आप लोग इसको देख भी पाओगे। ये पास होने के नियम थे और जो बच्चे जिनके सप्लीमेंट्री ख़त्म हो चुकी है, फर्स्ट सेमेस्टर में जो बैक आएगी वो थर्ड के साथ होगी और जो सेकंड के साथ बैक आएगी वो फोर्थ के साथ होगी और जो उसी क्रम में आपके चलता जाएगा। यदि फोर्थ में कोई बैक आएगी तो वो सिक्स सेमेस्टर के साथ होगी, B A B S C B com में। ये नियम कैरी ऑन रहेगा। फर्स्ट की बैक थर्ड में, थर्ड की बैक फिफ्थ में, है ना। ये इस प्रकार से बैक बैक का सिस्टम रहेगा, सप्लीमेंट्री नहीं रहेगी। लेकिन दोनों सेमेस्टरों में यानी फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर में मिला करके 50 प्रतिशत अंक अनिवार्य है। इसको लेकर के कोई कंफ्यूज ना हो आप लोग। आप सभी को शुभकामनाएं।